सबको मेरा नमस्कार अभी तक दिल्ली में टोटल 97 केसेज हुए हैं इन 97 केसेज में पाँच ठीक होके घर चले गए दो लोगों की डेथ हो गई थी इन में से एक व्यक्ति बीच में ही सिंगापूर चले गए थे 89 केसेज बचे हुए हैं इन 89 केसेज में एक पेशेंट वेंटी लेटर पे है तो हम सोच सकते हैं कि वही थोड़े से सीरियस हैं भगवान करें वो भी ठीक हो जाएं दो लोग ऑक्सिजन पे हैं बाकी 86 सब भी स्टेबल हैं और हमें उमीद है कि यह 86 भी और यह लोग जल्दी ठीक हो जाएंगे मैं तो उनके लिए भी दूआ कर मांग रहा हूँ जो कि वेंटी लेटर पे हैं उमीद करता हूँ कि वो भी ठीक हो जाएं इन 97 केसिज की हमने एनलेसिस की यह समझने के लिए कि जब केसिज थोड़े से पिछले दो-तिन दिन में तेजी से बढ़ने लगे दिल्ली में तो हम यह समझने की कोशिश कर रहे थे कि कहीं दिल्ली में तेजी से करोना फैल तो नहीं रहा इन 97 cases में से 24 case मरकज के हैं मरकज की पूरे घटना करम पे मैं भी बात करूँगा 41 cases foreign travel वाले हैं जो विदेशों में हमारे भारत के नागरिक रह रहे थे और पिछले महीने दो महीने में उनको भारत लाया गया वो cases हैं 41 वो cases हैं 22 case ऐसे हैं जो उनके सीधे परिवार वालों के हैं जो foreign से आये थे लोग हमारे उनके परिवार के लोगों को कोरोना हुआ 22 case ऐसे हैं और 10 cases की अभी हम जाच कर रहे हैं कि वो किस nature के हैं तो फिलहाल मैं यह नहीं कहूँगा कि दिल्ली के अंदर कोरोना local transmission भी अभी फिलहाल कंट्रोल में है community transmission अभी नहीं हुई है cases बढ़े हैं और मरकज का जो पूरा सिलसला हुआ अभी उसकी वज़े से मरकज से जिन लोगों को निकाला गया है हो सकता है उसमें बहुत सारे cases positive अगले दो तिन दिन में आएं मरकज में बताया जाता है कि 12-13 मार्च के आसपास देश विदेश से बहुत सारे लोग इकटे हुए किसी धार्मिक function के लिए उस धार्मिक function के बाद कई लोग चले गए और काफी लोग रुक गए अब जब पता चला तो उन में से उनको पिछले कल से परसों से वहां से निकाला जा रहा है वहां पे जितने भी लोग निकाले गए हैं उसमें जैसा मैंने बताया अभी जो टेस्ट के कुछ रिजल्ट्स आएं काफी रिजल्ट्स आने बागी हैं 24 लोग positive cases मिले हैं उन में 441 लोग ऐसे हैं अभी तक 1548 लोगों को मरकज से निकाला जा चुका है उन 1548 में से 441 symptomatic थे मतलब उन में symptoms थे किसे को खांसी थे किसे को बुखार था इस तरह की symptoms थे कुरूना के symptoms थे उन 441 को अस्पतालों में पहुँचा दिया गया है उनके सब के tests हो रहे हैं इसके अलावा 1107 केसिस उनको कॉरिंटाइन के लिए भीज दिया गया है इनमें symptoms नहीं थे इनको कॉरिंटाइन के लिए भीज दिया गया है एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि यह ऐसी बिमारी है जिसने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया है बड़े बड़े विकसित देश नहीं बचे अमरीका में हजारों लोगों की मौत हो रही है स्पेन में हजारों लोगों की मौत हो रही है इटली में हजारों लोगों की मौत हो रही है चाइना में हजारों लोगों की मौत हो रही है कितने देशों के अंदर लोग मर रहे हैं ऐसी स्थिती में भी अगर हम इस तरह की गैर जिम्मेदाराना हरकत करेंगे कि इतने लोगों को हमने एक जिगे एकठा किया इस वक्त नवरात्तरे के टाइम चल रहा है लेकिन कहीं हम नहीं देखते कि लोग इकठे हो रहे हैं तो इस टाइम में मंदिरों में कितने लोग इकठे हुआ करते थे गुर्दवारे सारे बंद कर दिये गए हैं मस्जिदों के अंदर लोग इकठे नहीं हो रहे हैं मस्जिदों अपने घर के अंदर नमाज पढ़ रहे हैं लोग, मस्जिदों में लोग इकटे नहीं हुएं, मक्का खाली हो गया, वैटिकन सिटी खाली हो गया, ऐसे में इस तरह की इतनी बड़ी गैदरिंग करना बिलकुल गलत था, आप सोच सकते हैं कि इस से कितने यहां से बताया जा रहा है कि कई सारे लोग निकल के देश के अलग-अलग हिस्सों में चले गए, कितने लोगों को इस से नुकसान हो चुका होगा, यह सोच के भी डर लग रहा है, भगवान ना करे ऐसा हुआ हो, तो मैं सभी रिलिजियस लीडर्स से, सभी लोगों से अपील करना चाता हूं हाद जोड़ के ऐसी हरकत मत कीजिए, चाहिब किसी की धरम के हो, सभी इनसान है, और हर इनसान की जिन्दगी प्यारी है, तो इस मामले में कल शाम को ही दिल्ली सरकार ने लग जी साब को लिखा था कि इस मामले में F.I.R. दर्ज की जाए, मुझे पूरी उमीद ह कि की ऐलजी साब तुरंट जल्द इस पर आदेश दे देंगे, और मैं सुन रहा था कि कई लोग कह रहे हैं कि इतनी तारिक को इस अफसर को चिट्थी लिखी गई थी, ऊगर किसी भी आफिसर की कोताही मिलती है, उसको भी नहीं बक्शा जाएगा, क्योंकि ये जो पूरा क वहां से निकल के कितने लोग देश भर में गए कल मैंने सुना तेलनगाना में जो लोग यहां से निकले थे तेलनगाना पहुंचने के बाद 6 लोगों की उन में से मौत हो गई कितने जो जिन्होंने डिरेक्ट पार्टिसिपिट किया था उनकी जिन्दीगी खत्रे में और कितने लोग जो बाद में उनके संपर्क में आए उनकी जिन्दीगी खत्रे में हो सकती है ऐसी हरकत हमें बिल्कुल ने करनी ऐसे में सरकार को सक्त कारवाई करनी पड़ेगी और सरकार उसमें फिचकिचाएगी ने कुछ दुकानों में दुकानों में जो राशन बट रहा है बहुत भारी संख्या में लोग आके राशन ले रहे हैं कुछ दुकानों में राशन खतम हो गया है वहाँ पे लोग बड़े बेचैन हो रहे थे मैं उन्हें आश्वासन देना चाहता हूँ चिंता मत करो राशन हम रोज केंदर सरकार से उठा रहे हैं और दुकानों में बटवा रहे हैं तो आपका राशन आएगा हर व्यक्ति को राशन मिलेगा जिस जिस के पास राशन कार्ड है राशन के दुकान से उसको हर एक व्यक्ति को राशन मिलेगा मैं जिम्मेदारी ले रहा हूँ तो आप वहाँ पे अगर आज मान ली जे राशन बंद हो गया खतम हो गया तो चिंता मत करना कल आ जाएगा परसो आ जाएगा अगले 3-4 दिन में सब को राशन दिलवाने की कोशिश कर रहे हैं इसके लावा कल मैंने बताया था कि जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है जो लोग गरीब हैं उनको भी राशन का इंतिजाम कर रहे हैं वो भी सारी कारवाई रोज मैं मीटिंग ले रहा हूँ थोड़ा समय लग रहा है कि कहां से राशन उठाएंगे कैसे करेंगे वो सारा हम कर रहे हैं उनको भी राशन देंगे तब तक आप सब लोग जिनके घर में राशन नहीं हैं आप सब लोग जो जो गरीब हैं और खाने को नहीं हैं आपके लिए हमने जगे जगे किचन लगाई है खाने का इंतिजाम किया है अभी लगबग आठ सो जगहों के उपर दिल्ली सरकार खाना खिला रही है कल से धाई हजार स्कूलों में और लगबग धाई सो नाइट शेल्टर्स में पौने तीन हजार सेंटर्स के उपर खाना बटना चालू होगा और एक एक सेंटर्स में लगबग पानसो पानसो लोगों के खाने का इंतिजाम होगा तो आज तक हम लोग साड़े तीन से चार लाख लोगों को खाना खिला रहे थे डेली कल से हमारे पास दस से बारा लाख लोगों को हम खाना खिला पाएंगे मुझे लगता नहीं इतने लोग खाना खाने के लिए आएंगे लेकिन इस पर हमने काफी सोच विचार किया अभी जहां हम खाना खिला रहे थे वहां खाना खाने वालों की भीड उमड रही थी सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पा रही थी तो हमने सोचा इसको बहुत जादा सेंटर बना देते हैं तो लगबग पॉने तीन हजार सेंटर में कल से खाना मिलेगा मैं उमीद करता हूं कि अब वहां पे सेंटर के उपर लोगों की भीड नहीं होगी हम दस से बारा लाख लोगों को खाना खिला पाएंगे लेकिन शायद इतने लोग खाना खाने के लिए ना आएं पिछले कुछ दिनों में कई सारे द्योग पतियों के बड़े बड़े लोगों के फोन आए उन्होंने इस पूरी मुहिम के लिए अपनी अपना योगदान देने की इच्छा जाहिर की जो जो लोग डोनेशन देना चाहते हैं वो CM Relief Fund में डोनेशन दे सकते हैं लेकिन मेरी आप लोगों से गुजारिश है अगर आप सीधे हमें PPE बहुत सक्स जरूरत है मुझे अपने डॉक्टर्स की सेहत की चिंता है हम कोशिश कर रहे हैं ज्यादा से ज्यादा PPE सरकार भी खरीद रही है लेकिन अगर आप भी कहीं से अगर खरीद के सीधे PPE दे सकते हैं या ventilator दे सकते हैं या testing kits दे सकते हैं इन तीन से चीज़ों की इस वक्सक्स जरूरत है हम भी कोशिश कर रहे हैं इदर उदर से लेने की ला रहे हैं लेकिन अगर आप भी खरीद के दे सकते हैं तो आप हमें जरूर सीधे खरीद के दे सकते हैं आप सुख्वी रहें, आप स्वस्त रहें, ऐसी मैं प्रभू से काम ना करता हूँ, बहुत-बहुत शुक्रिया.